शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें जाइकन को दोड़ के लिए सब्सक्राइब कीजिए सब्सक्राइब के लिए समय भूलें इपके लिए सब्सक्राइब कीजिए समय दोलें इन एक वाया है कर दो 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 कि चल्मा फटाफट अपने बेटे को आशिरवात दे और अपने हाथ में सौकानोट रख दे क्यूं सौकानोट क्यूं देख मा तेरे आशिरवात से मुझे नौकरी मिल जाएगी और नोट से चोकरी पढ़ जाएगी और क्या हुआ माश तुम भी बिल्कुल बावी लग रही हो चल बदमाश और अगर इस हैंडसम बेटे पर किसी लड़की का दिल फिसल गया और वो लड़की भी मुझे जच गई तो चंद प्यार की बाते करने के लिए काफी तो पीनी पड़ेगी और काफी के लिए नोट की भी जरूत हो तुमने ऐसा सोचा क्यों कुछ भी मंद में आया सोच रहे थी हो डाड इधर हो अच्छा इंट्रव्यू के लिए जा रहे हो जी लेकर तुमने शर्ट कैसी पहन रखी है जी वह आप भी बत क्या खराबी है शर्ट में भला अच्छा तो लग रहा है ऐसी खराब भी ने लग अच्छा रहेगा बटन बंद करो जी विशाल कपड़ों से ही आदमी का पहला इंप्लैशन पड़ता है और उसके पैनावे से ही उसके आचार विचार और उसकी परस्रेलिटी का पता चलता है तैंक यू डाड बस्ट अब लग ओके मामी अल बेस्ट बीटे समझाया अपने उसके पर काबू रखे और किसी से जगड़ा मोर ले लेता है आप ही बढ़ गया है ना वैसे कितना हैंसम लग रहा है बेटा किसका है ओहो इसके पूरी क्रेड़िट आप ही लेंगे क्या अरे बैठों उदर यार क्या घड़ी-ड़ी पानी मांग जहों यहां तो पानी के श सुनिए आप मुझे तीन दिन से बिठा कर टाल रहे हैं इस कंपनी में में जिंदगी के 35 साल गुजा रहे हैं इस कंपनी में पसीना लगा है मेरा और आपने मुझे बड़ी आसानी से उठा कर फैक दिया आपके भाशाव होते तो मुझे इस तरह नहीं नहीं निकालते आपको शिकायत का मोका नहीं दूँगा मेरी दो जवान बेटिया हैं मुझे कुछ दिन और नौकरी आप मेना टाइम खराब कर रहे हैं आपके लिए जो करना था मैं कर चुका हूँ बाबो इन्हें बाहर निकालो जी साफ पहले बोलो ताला मैं आपको चलो चलो मुझ जैसे कंपनी से निकाल कर आपके आथ पाउ काड़ रहे हो आप यह ठीक नहीं कर रहे हो गनाज थीक नहीं कर रहे हो मिस्टर विशाल चौदरी आज इस मंच पर जिन बच्चों को पुरुस्कार दिये जा रहे हैं वो हमारे देश की बुन्याद की येटे हैं बच्चों हम आपको एक बच्चे की बहादुरी की सची घटना सुनाते हैं शहर की एक बस में बहुत से लोग सफर कर रहे थे अचानक एक गुंडे ने बड़ा सा चाकू निकाल कर एक महिला का मंगल सूत्र चीनने की कोशिश की बस के अंदर एक बच्चा ये सब कुछ देख रहा था उसने अपना टिफन कैरियर लेकर उस गुंडे का सर पर मारा गुंडे के हाथ से चाकू छूट गया और बस के पादूर बच्चे ने उस महिला का मंगल सूत्र लूटने से बचा लिया वो लड़का है मनीश सावन्थ अच्छा ये बताओ आप बड़े होकर क्या बनना चाहते हो आप जैसा ऑफिसर बनूंगा और सब गुंडों की चुट्टी कर दूंगा मिस्टर चाउद्रे मैं किसी फंक्शन में जाने के खिलाफ नहीं हूँ मगर इस वक्त जब हमारे पुलीस डिपार्टमेंट पर पहले से सवाल उठ रहे हैं स्टेज में मलाय पेंके खड़े होना लोगों की तालिया सुनना ये सब कुछ ठीक नहीं लगता लेकिन मैं वहां मिस्स बरूचा हां कैसी आप अरे जी मैं ब्यूटी पार्लर के इनौगरेशन में क्या करूंगा तो तो आ रही है ना है ठीक है ठीक है मिस्स बरूचा मैं भी आजाओंगा मगर डेडी मैं से लोगों के साथ काम नहीं कर सकता मुझसे यह सब देखानी चाहता क्या देखा नहीं जा रहा है बर्खुरदार हम आप समझते क्या है अपने आपको देखो जरा अपने मिजाज में थोड़ी सी नर्मी लाओ सही दुनिया से पैचान तो अब होनी है तुम्हारी जब किसी काम दंदे में जुटोगे ना तब बात समझ में आएगी वाह मुझसे यह सब देखा नहीं जा रहा है मैं तो इन्हें बोलने ही वाला था मैं कि धरता हूं इंसे नहीं जाता हूं अच्छा हुआ चले गए वरना मैं तो इन्हें बोलने ही वाला था मैं कि धरता हूं इंसे नहीं वो डरते हैं तेरे से और क्या पैसे मेरे सौके नोट का क्या हुआ किसी को कॉफी शौफी पिलाई के नहीं अरे कहा मा ने नौकरी मिलती है ने चोकरी चुपकर जोड़े तो उपर से बन कराते हैं तेरे लिए भी कोई सुशील सुन्दर गुड़िया जैसी लड़की होगी है प्रभू है भगवन है मुझ पर कब नजर डालोगे मेरी भक्ति का फल कब मिलेगा मुझे यह दाता सिर्फ एक मौका देदी जी अच्छी हीरोइनों की छुट्टी कर दूंगी ओम श्री देवानन जी नमाहा कि देख रही हो यह फिल्मी भूत लेड उबेगा इसे परेड करवा देगा इसकी अरे इससे कहो के दो मिनिट भगवान के सामने हाथ जोड़े अब यह उमर ही क्या है उसकी उमर ही क्या है यह क्या है मौहिनी का नाश्ता यह नाश्ता यह उबले हुए अलू और गरम पानी में निम्बू शहत के साथ इंदेना मैं डाइटिंग पर हूं वो क्या है ना डैर हम आर्टिस्ट लोगों को अपने फिगर पर ध्यान रखना कोश्ता है मगर खाना चोड़ दिया अचाना की तो के नाश्ता होथा गए यह और यह थो इस से करोड़ी मल जैसे करोड़ पति की बेटीसे में बदल जाती जैसे वंबागिवान में मैं वह वां पल रही हो थी बंगलां गाडी नौकर वह और वो यहां आपके इस घर में बस मैं चला आप तुम ही जहलो इसे एक दो सो रुपे दे दीजिना यह दो सो रुपे तु तो तेरे वो सेट करोडी मल से ले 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 दे दीजिना डैरी ब्यूटी पाला जाना है नहीं और तुझो लोगों से यह कपड़े मांग मांग कर पहन तुझी शर्म नहीं आती अच्छा है ना फेस मसाज करवाना है डैरी पैसे दो ना चुपकर मैं कोई रिश्वर्ट कोड पुलिस वालों में से नहीं हूँ जो चौदा सो की तंखा में 200 रुपे फेस मसाज को दे दूँ सुनिए दिल मत तोड़िये इसका यह मेरी चूडिय चूडिया रहने दो मैं ही कोई रास्ता निकाल लेते हूं कुछ नहीं सपना देख रही थी ना अरे देख तो कोई नहीं मुसीबत मत बोल लेना मैं हमेशे डरा हुआ रहता हूं कई तुम्हारी मज़े से मेरी चुना कर ट्रांस्मर नहीं हो जाए और मैं इस उमर में चुन बना रखा इस पूली स्टेशन का और यह यह पाइले कैसे रखी है सरे मैं अभी ठीक करवा देता हूं बहुत शरम नाक है यह सब इसे साफ करवाईए यह क्या है मैं इसमें रिपोर्ट दर्श करते हैं आप देव कि नंदर जी मैं दो बार आपकी ट्रांस्फर रोग चुका हूं इस बार सीधा आपको जूनागर भेजूगा जूनागर जानते हैं एसीपी साफ मुझे बार बार जूनागर ट्रांस्फर करने के क्यों दमगी देते हैं उन्होंने मेरे बाप की फाइल पड़ ली है और मेरे बाप ने डाकू भूपत को मरवाय था और डाकू भूपत का पोता मेरे लिए जूनागर में वेट कर रहा है अगर मैं जूनागर गया तो मेरे मैं सिर्फ जूनागर जाओंगा आओंगा नहीं अब आपका कामे मुझे करना पड़ेगा लेफ्ट, लेफ्ट इंट्स, अपस्ट्र शिफ्ट लेफ्ट, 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 लेफ्ट हाइ हाई मुझे जरा आगे तक छोड़ देंगे प्लीज हाँ हाँ, बैठीएना, आप की तो गाडी है यहां से राइट ले लिजी मैंने तो राइट कहा था यह आप मुझे कहा ले जा रहे हैं चुप चाप बैठी रहे यह तो गलत गारी में लिफ ले लिए भाई साथ आप मुझे आगे उतार दीजे ना प्लीज वो वो देखे आप मुझे साइट पर उतार दीजे ना अपना घर समझो जोड़े मुझे जोड़े में जानी कहा ला रही है अब भाई साथ छोड़े जेना मुझे प्लीज मैं आपके बहन जैसी हूं ना लेकिन मैं भी तो तेरे मर्दी जैसा हूं ना प्लीज जाने किर वो भी वो फड्सक्तों कि ला रही जड़े प्लीज़ में प्लीज़े जर लाई किर रहां साथ जैसी जरन्फान ले जु़ अमराँ जो वो झाईब और आषब प्लीज़ ऑन्यरी कि प्लीज़ प्लीज़ आपोजा ! मतमार ! ड़ी झो मदगी ! आख ऐख उख झाष हीरो जी हीरो जी पर रूस्किया को क्या हुआ वाह कितने से टाइम पर एंट्री मारी बेलकुल फिल्मों की तरह उन्हें किसे बता चला कि यहां रेप हो रहा था बास ही खड़े थे क्या आप मेरी छोड़ी है पहले यह बताइए कि इस विराने में क्या कर रही है मैं मैं यहां खुद नहीं आई मुझे यहां पर लाया गया वो क्या है मैंने उसे लिफ्ट ली थी न और चलो भवान जो भी करता अच्छे के लिए करता और पैसे भी हीरो एरोईन की तकराने की कोई वर्षत में ऐसे मत करो मैं गर कैसे जाओंगी लिफ्ट लेकी चलिया अरे तो जा रहा है ऐसा तो कभी नहीं होता मगर यह मोश तुझा आई कैसे बैटी अरे मा यह तो कमाल हो गया बिल्कुल फिल्मों की तरह एक लड़की सड़क पर किसे से लिफ्ट मांगती है काड़ी लड़की गाड़ी में बैठती है और लिफ्ट देने वाले उस आदमे की नियत बिगड़ जाती है और लड़की उसके इरादे को भाम जाती है मां और वो गाड़ी से उतरना चाहती है कि उसने हाथ पकड़ा मगर यह सब हो रहा था तो तो वहां क्या कर रही थी वो लड़ भागते एक जगह उसे दमोच लेता है फिर एक वक पर एक हीरो की एंट्री कैमरे के सामने होती है और उसके बाद ते धनादन डिशुम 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 उस विलन की छुट्टी कर देता है मां क्या हीरो था यह तो भगवान नहीं उसे भेजा होगा नहीं तो एक तु यह हर करते करना बन कर दे वरना मैं एक भारों में चपवा दूंगा तेरा मेला कोई रिष्ण नहीं पैसा ना कीजिए अभी बच्पन है इसमें उमरी क्या है इसकी एकी तो बेटी है हमारी अरे एकी तो भूल की है मैंने 19 साल से एकी डायलोग सुनता आ रहा हूं अभी तो मरी के ऐसकी अभी तो मरी कर अबिटी तुझे उस लड़के को घर लाना चाहिए था बड़ा अजीब लड़का था मा बाव य ने दिया मुझे वरना ऐसी सुच्वेशन में तो हीरों हीरों को ज़रूर घर तक छोड़ने आता है मुझे खुद बस पकड़ के आना आपड़ा मकर तू फिकर मत कर मा दोबारा फिर टक राएगा मुझसे अरे मा अभी तो उसे मेरे साथ गाने वाने भी तो गाने हैं कि अज़िया एक प्रकॉल कि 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 हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है कैसे दिवाने के दिवानी हो गई कैसे दिवाने के दिवानी हो गई कैसे दिवाने के दिवाने हो गई कशर से जोता के तू मेरा दिल बोला कुकड़कड़ू ना जान हमारे प्यार की रूगा हुई सोया है तु मेरा दिल बोला कुकड़कड़ू इसलिए तक कि इसलिए तक कि द्रॉप आपकुड़ू इसलिए आज नहीं गत्तु को मेरा हुई तुमको मेरा होना है तुमको मेरा होना है जो प्यार में गाम लड़के हैं करते वो लड़के करें कुछ्छू मेरा दिल बोला कुकड़करू इतना जान हमारे प्यार कि दो कहाँ तुम मेरा दिल बना कुकड़करू कुकड़करू कि यह की नय दाते गी थे बैटी कुझेर मेरा को सबना कि मुझत कि मुझत गोनी चाहिए और उम्र की पतंग होनी चाहिए पुजारी जी मेरे जिंदेगी में एक सपर्थ स्थीरों की एंट्री हो चुकी है अब बस पठाफट अपने भगवान सा कहकर कुछ चक्कर चलवा दो ना प्लीज आज सोमवार का दिन है तुम साथ सोमवार आकर लगातार यहां पूजा करोगी तो जरूर तुम्हारी मनो कामना पूर्ण होगी है सच प्रभू की महमा पर शक नहीं करते बेटी है सॉरी तुम अरे वा यह तो पहले सुमवार नहीं असर करना शुरू कर दिया तो अम यहां क्या कर रहे हो मैं अक्सर आता हूं अच्छा अकेले नहीं मां के साथ लेकिन व यहां बहु मांगने आती है और मैं नौकरी आओ माजी की मनो कामना तो पूरी हो गई वहां तो समझा मिल ही गई मैं अपने सुमवार तुम्हारे नौकरी के लिए रखूंगी एक में एक में बहु मिल गई मतलब हां मैं क्यों पुझारी जी हमारी जोड़ी कैसे लग रही ह कितनी लजजाहीन हो गई है राधे कृषण, राधे कृषण, राधे कृषण सुना, मैं राधा तुम के शट, क्षण चलो ढेंग कर बैठे है तहले मुझे जरूरी फोन करना कुछ अथा पता तेलिफोन नमबर मोदे डैड़ी एसीप चौतरी है है तो ंए तुम्हारा टेलफॉन नंबर दूम्डिलोंगी अहां दरोर मिलूंगा हां हां वी सब्सक्राइब हम अब जल्दी करने तो ब्लाइट यार दो अदर घर जो गता है हरो अब हर कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि अज़िए कि अज़िए इसको पता नहीं कौन लोग थे गाड़ी मांकर गुचल कर चले गए कि अज़िए इसे डॉक्तर एक्सिडेंट का केस है कुपता पुलिस्टेशन को फोन को दोक्तर पुलिस याने तक यादमी मर जाएगा मगर इसमें हम क्या कर सकते हैं तुम कुछ भी कर सकते लेकिन मैं बहुत कुछ कर सकता है रहो क्या तरह विशाल छोड़ दो इसे देखो देखो यह इनसान है इसके अंदर भी जान है यह पर गया यह मर गया निशाल देखो जो तुम से गल्टी हुई है यह मानो भा मुझे से गल्टी हुई है एकाद्मी मेरे सामने लह लोहान ताडब रहा था मुझसे गलती हुई उसे हस्पिताल पहुचाकर मुझे अइसा नहीं करना चीये था सदमी को मारने के लिए छोड़ देना चीये था जैसे लोगों ने मेरे भाई को छोड़ दिया था है ना डैड अगर मेरी जैसी गलती किसी और ने की होती तो अज मेरा भाई बढ़ता नहीं जिन्दा होता वह ये कहना तो मुश्किल होगा कि या आदमी बाबा खान का था या मनना शेटी का जेरा तो इसका तेज़ अपसर चला गया सर वो दूसरी लाश किसकी थी उसका नाम वामन चौरासिया सर पास की शांतिन अगर छोपड़ पटी में रहता है उसके रिष्टेदारों को खबर कर द यह उसके लिए दवाईया लेने जा रहा था रोड क्रॉस की और यह देखो यह बाबा खान और मना शेटी के बीच में जो पक रहा है ना यह सब उसी का नतीजा है इसलिए दोनों के आत्मियों पर कड़ी नजर रखो राज सर अरे सेट कु बलो गई मर जाएगा मैं इसेट अर्ग कर दो ! पूली निकाल दी है अब कोई खत्रा नहीं है लेकिन पैर में रॉन बिठाना पड़ेगा अब यह चल फिर नहीं सकेगा मतलब लाइफ में मोमें नहीं तो कुछ नहीं मॉनिंग इवनिंग नाइट फिर मॉनिंग सब टाइम टो टाइम रोलिंग होते रहता है आदमी को एक एक मॉमेंट फेस तो फेस करना चाहिए तुमने मसुद के चेहरे पर आसिड दाल कर बहुत बड़ा काम किया है अब पोलिस के मॉमेंट का कोई कत्रा नहीं है बबा तेरे साथ साल का रिकार्ड बहुत अच्चरा दो अक्टोबर गांधी जहेंती के दिन केर वाड़ी में कांस्टबुल शर्मा का पहला मॉर्डर 19 नॉवंबर को अरेस्ट हुआ तीन दिन का रिमैंड और 23 नॉवंबर को जमानत 26 जन्वरी गनतंतर दिवस के दिन शर्मा का फाइल बन इस पहले मॉमेंट के बाद साथ मॉर्डर बिना किसी फॉल्ट के हुश्यारी से किया बबा कवर्मेंट जाब मिलने का एज 25 साल पिरिएट 30 साल और रिटार्मेंट 25 में मगर हमारे दंदे में ना जाब मिलने का टाइम फिक्स है ना रिटायर्मेंट का माई तेरे को रिटायर करता हूं ना मर्दों की तरह मैदान में पीड दिखा कर वापस आया हराविश साला बहुत बड़ी बड़ी बाते करता था अरे ये तो ऐसा मर्द था जो सिर्फ औरतों के अखाड़े बे लंगोटा बान के उतरता आज इस हरामजादे की वजह से वो मन्ना शेटी अपने सीने को ठोकता होगा ऐसी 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 वो समझता है कि वो खान से टकर लेगा खान से जिसने उसको इस शेहर में पहली रोटी खिलाए उससे टकर क्या बोलता तुम मना चा बोलता तुमाह ये गवरी ये खुण कराबाग क्या मले वाल तुमको इससे एक इसको गोली मारा तुमां। हां मार देगा तक यह सब दंदे के इंट्री से पहले मैं सब लोगों को तो फेस-टू-फेस बोला था है मन्ना तरे समेच मार लास तुम सब घूल होगे तुम और था है अभी मूह बंद रखने का नहीं तो माई तेरे को गोली मार देगा मन्नशेटी एक ही बात जानता है बल मुहिनी की डायरी 629-029 नंबर तो जाना पैचाना लगता है लता मैंटर नीटी होम नहीं मुहिनी की तो शादी भी नहीं हुए अब तक 629-029 यह तो चोदुरी साप की घर का नंबर है जोदिया साप की घर का नंबर मुहिनी की डायरी में दैडी कितने बार काई है मेरी परसनल डायरी है आप भी न लेकिन जोदिया सबकान नंबर तुम्हारी डायरी में कैसे आया तूर मुहिनी पढ़ के अम आम अ हेलो हेलो विशाल है घर पर आप कौन बोल रही है वो मैं मैं वो मैं समझ गई विशाल कोन है तुम्हारा कौन हे माँ पता नहीं कोई वो है वो है अगए किया हॉ था चैने तुम सोच रहें नहीं कि अगर मुझे कहां से मिल गया हाहा सब हो जाता है बस मुहबत का नशा सर चर जाना चाहिए और पुरानी सहीली है बहुत अची सहीलीए है अगेलो क्यों आंटी पास भी खड़ी है क्या ने ने बैठी है तो क्या हुआ तुम उनको बतादो कि तुम अपने जाने जीर जाने मन से बात कर रहे हो हाँ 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 क्या सुन्हे देखो अपने प्यार के गाड़ी दमाने के रफतार के साथ दौघानी होगी इसलिए future के progress के बारे में एक emergency meeting बहुत जरूरी है ओ मा एक book के बारे में बूछ रही है हाँ वो book मैंने किसीको देटी है पता नहीं हाँ पता लगाता हूं हाँ बताता हूं मैं बताने के जरूरत नहीं है मैं तुमें उसी जगह मिलूगी जहां आम पहले मिले थे वैसे ही बुक कोई लव स्टोरी तो नहीं ऐसी किताब पढ़कर ही तो इतना पसीन आता है जल्बत माश क्यों अपना फटा-फट फॉर्मुला काम आया कि नहीं कैसा फॉर्मुला देखो ना चंद मुलाकातों में हम एक दूसरे के कितने करीब हैं वरना यहां तो सालों लग आज के जमाने में यह सब चलता ही नहीं है आज चक्रा है दिल मिले गले मिले और चुमा चुमा देदे सुबा हुई शाम हुई दिल ने तुझ को या किया सुबा हुई, साम हुई, दिलने तुझी को याखिया सुबा हुई, साम हुई, दिलने तुझी को याखिया कि यार में तेरे लडंख घन में हर घर हर सबनी सोब हुइ शाम हुइ दिल में तुझे को याठ गिया हुआ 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 है मैं कभी ये सोचन था प्यार मी होता है मैं हो कहीं मेरी जान कहीं दिल हसता कभी रोता है संग तुम्हारे बीते मेरे कल ने तुझको या विया सुबा हुई, शाम हुई, दिल ने तुझे को याद किया चलने लगे छब ठंडी हवा, ठाम के दिल नहें जाओं मैं चलने लगे जब ठंदी हवा थाम के दिल रह जाओं मैं अपना मिलन हो जल्दी हाथ दुआ में उठाओं मैं महके बहारों में उड़ती आ चलने तुझ को याद किया सुबा हुई शाम हुई दिलने तुझ को याद किया सुबा हुई शाम हुई दिलने तुझ को याद किया प्यार में तेरे पागल में हर खड़ी हर पल याद किया सुबा हुई शाम हुई दिलने तुझ को याद किया कि अब कुछ बात समझ में आई चौधरी साफ का नंबर मोहिने के पास क्यों था वो चौधरी साफ के बेटे विशाल के साथ का ना गा रही थी चलो इसे लड़का पसंद तो आया आखिर उमर भी तो हो गई है इसकी अच्छा जो कल तक बिल्कुल बच्ची थी आज अचानक उमर हो गई जय हो नारी मा मैं आपको सल्यूट करता हो अब आप जल्दी से चौधरी साब से मिलकर शादी की बात कर लीजिए आखिर हो ना गुर्दिमार कहां वो एसी पी कहां में सब्सक्राइब तक मैं सब्काने करेंगे सर पर पगड़ी बान का गले मिलेंगे शादी की बात कर लो डैली किसी चादी बात करेंगा अरे मैं तेरी शादी की बात कर रहा हूं यह विशाल के साथ तुने जो विशाल चक्कर चलाया ना उसका कुछ आगे पीछे का सोचा आई या नहीं डैडी मुझे मालूम था कि मेरी प्रेम कहानी में मोड ज़रूर आएगा इसलिए मैंने अपने डैलक पहले से तैयार कर लिय प्यार अंधा होता है वो चोटे बड़े उंच नीच का फरक नहीं देखता और फिर ममी यह तो हर लव स्टरी में ऐसा होता है सेट करोडी मल की बेटी राधा हमेशा चोटी दर्दे के किशन से ही प्यार करती है ममी आपने वो सावन को आने ते पिक्चर देखी हैं हुझ बेती मैने तो एक जी फिल्म देखी है Mother India और इसलिए आप Mother India जैसे हो गही है Bro ढद्धि क्यों। आप तेरी फिलम प्यों नहीं दिखाए आप तेरी फिलम देख रही है na तेरी स्टोरी जो भी हो उसका कर दो की जखिज है कर दो, कर दो, कर दो आज पुलिस टेशन के बाहर जो कुछ किया आपने, उसका मतलब आप, звुboomاخने, चानी दीजी, आखर बच्चा है, तुम्छ करो, इस्चाहँ में शूंक है तुम भी कुसूरवार हो इसे इस हद पहुचाने में डैडी जिस गाड़ी से वो बूड़ा आदमी कुचल कर मर गया यह वही आदमी जिसे मैंने पुलिस स्टेशन के बाहर मारा उस आदमी के हाथ में रिवाल्वर भी था लेकिन उसे पुलिस नहीं पकड़ पाई एक एक जाला डैड हमारा और इस घर का मुझे पता है मां मुझे बोलने थे आपको ख्याल सिर्फ अपने नाम और अपने पहचान का है देखो देखो इस तश्वीर की तरफ इससे आपका कोई रिष्टा है कि नहीं यह आपका पड़ा बेटा विकास चौदरी दो साल पहले पुलि पुलिस अपने बेटे की मौत का इंसाफ नहीं मिला तो बहले एक आम आद्मियों क्या इंसाफ मिल सकता है वो तेरा भाई बात में हैं पहले हमारा बेटा है यह बाप है उसके जा चला गया से मुझे आपसे कोई शिकारत नहीं कोई शिकारत नहीं आपकी मुश्किल समझती हूँ आप इसकी बात कर नहीं रेवती पिशाल ठीकी कह रहा है यह सच है कि मैंने काफी हद तक अपने आपको इस घर से काट लिया है वक्ति कहां दे पाता हूं मैं तुम्हें इस शेहर की हालत दिन बदिन बिगरती जा रही है कुछ गुंधा दाक्ते हमारे कानून और वेबस्ता के साथ खिलवार कर रही है मैं बोलता तो रहता हूं कि सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है सब कुछ कंट्रोल में है लेकिन सच तो यह है रेवती कि सब कुछ हाथों से छूटता जा रहा है मैं इतना उलज क्या हूं कि अपने बेटे की मौत को भूला चुका है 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 ऐुझ है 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 ふ है है सलाम चावदरी साथ, सलाम मुलाका तो मैं अपसे आफिस में भी कर सकता था, मगर आप जानते हैं कि मैं अपने मामले कानून के दाइरे के बाहर निप्टाता हूँ अच्छा किया खान जो दाइरे के बाहर मिले हूँ, वरना इतनी बात कहने का मौका नहीं देता चौदरी साथ, आपकी बिटे ने सरयाम हमारे आदमी को मारा है, उसने अपनी गुंडा ताकत दिखाए है देखो, मुझे पता है कि उसने किस आदमी को और क्यों मारा है? हाँ, हाँ, जिसे मारा है वो पादरिया पुजारी तो है नहीं, खूनी है, खूनी, तो निकाल दो उसके नाम का कागश, निकाल दो, मैंने तो कभी पुलिस को रोका नहीं, क्यों, और कोर्ट में गवाही अकेला विशाल ही तो देगा न, आप चलिए खान, मेरे साथ कुछ कानून की पंदिशे हैं, वरना तुम जैसों को तो गोली मार देनी चाहिए, भून देना चाहिए मशिन गन से, हाँ, ख्यार अच्छा है चौदरी साथ, लेकिन एक बात समझ लो, ऐसे ख्यार जो बाते है न, तो समझो अपना बूरा टाइम आ रहा है तुम्हारे दिन अब भर गए हैं खान, मेरे हाथ तुम्हारे खिलाफ कोई सबूत ना भी लगे, लेकिन जिस दिन तुम मेरी परदाश्ट की हद को छूगए, उस दिन मैं तुम्हारा वो हशर करूँगा, कि तुम्हे अपने मर्द होने की गलत फहमी दूर हो जाएगी खान का दिल बोलता है कि तुम्हारे साथ कोई फसना जरूर बनेगा, डड़ी, शड़ाप, और तुमने कैसे सोच दिया कि तुम्हारी शादी हो जाएगी मेरे बेटे से, मुझे तो ये सब देव की नंदर शर्मा का किया धरा लगता है, डिपार्टमेंट में तो तरक्की ह मेरे बेटे से शादी करवा कर मेरा समधी बनना चाहता है, मेरा समधी, ACP का समधी head constable, मैं उसकी transfer करवा दूँगा, जुनागर बेजूगा उसे, जुनागर, मैं जुनागर नहीं जाओंगा, मैं जुनागर नहीं जाओंगा, मैं जुनागर नहीं जाओंगा, मैं जुनाग बनवा लो अपनी बेटी के लिए बुला उसको मैं कुछ पुछना चाता हूं पता नहीं कहां चली गई सुभा सुभा आज बहुत खुछ नदर आ रही है क्या हो गया है अब तक तो लेटर भी टाइप हो चुकी होगी बघवारी बजा सकते हैं मुझे ए बगवर यहां के बारे में लोग कहते हैं कि साथ सोमवार आने से मनोकामना पूरी हो जाती है मैंने सोचा चलो आपसे एक सोमवर की भूल चुक हो सकती है इसलिए आज पिर से आई हूँ और मैंने कुंसा आपसे मोटर गाड़ी बंगला या हीरे जवारात मांग लिये मैंने तो सिर्फ अपना प्यार मांगा है क्या तो मुझ अपना नारी की आंचर में इतना सा सुप नह मैं तो मैं इस मंदिर में सर पटक पटक के जान दे दूंगी मैं तो मर जाओंगी लेकिन तुमारी इमेज खराब हो जाएगी और यह जो बेसिन के लड़ूं का भोग लगता है ना अरे तरस जाओगे एक एक लड़ू के लिए हां बस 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 और कितना धमकाओगी ने क्या क्या है यै बहुत नाराज हो भगवान से व वह क्या है माजी मैं आपको माजी बोल सकती हूँ ना हां हां कहानी यह माजी की मुझे बोह हो गया है वही जहर किसी को इस उमर में हो जाता है जए आए वही जो चैनल को किINA है soy amazing मेल गiblutar कुटा आपने भी पूज की होगी न मा कि हों आप अध्यान यहां रखिये मुझे लगा आप जाने वाली है हाद मैंने प्यार करके कोई गुमा तो नहीं किया न मा नहीं कोई गुरा नहीं किया बोलते हैं कि मेरी शाधी उस से नहीं हो सकती वो लड़का हमारी हैसिये काना है मैं आपके कंदे से टिक सकती हूँ हाँ हाँ वो क्या है माजी ऐसे मोके पर रोने के लिए एक कंदे की सक जुरूत होती है मा जी एक भारतिया नारी अपने मन में एक ही बार किसी की तस्विर बिठाती है ना हाँ बिलकुल तो फिर मैं कैसे किसी और से शादी कर सकती हूं आखिर मैं तो एक भारतिया नारी हूँ ना हां लेकिन वह लड़का है कौन मेरे डाड़ी है तेव की नंदन शर्मा वो कहते हैं कि शादी नहीं हो सकते मगर माजी यह दिपार्टमेंट का मामला नहीं दिल का है तुम्हारा केस तो भाई बहुत ही सीरियस है मेरी घर चलो सब ठीक हो जाएगा कर दो भाई बहुत है जाए बिना शक्कर के मुझे दो चम्मा शक्कर जाहिए अच्छा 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 कैसी लगी है तो खुब्सूरत है में मांगें हुआ कप्र में हमेशा अच्छी लगती। लेकिन ये कब और कैसे हुआ विशाल की पसंद है अपने देव की नंदन जी की बेची है अच्छा अच्छा देव की नंदन देव की नंदन शर्मा जी वो अपने हैड कॉंस्टेबल जी हाँ इसे मैंने तो बहुत चोटी में देखा हूँ हाँ जी हाँ गोद में खेली हूँ आपके पिता जी बता रहे थे चलो विशाल ने बहुत बड़ा काम किया हमारा काम आसान कर दिया मगर है कहां वो अभे उल्लू के पठ्थे हमारी बहू को अब तक छुपागर क्यों रख इसे मिलकर बात कर लेजी है करूं भी तो क्या करना उसको समझाओ और पीट आया है चर्मा जी यह सर इदर आए दर आप से बात करनी है मुझ से सर आइदर बैठिये आगे नहीं पीछे बैठिये पीछे आपके जाए अब कि मुझे आपसे यह उमीद नहीं थी देव किनंदन जी कि आप ऐसे निकलेंगे लोगे बदली हो गया थार सर अबस हो गया ही समझो सब्सक्राइब हो अरदम इसमें मेरा कोई कसुन नहीं है मैंने कि उसका बहू को कि नहीं है बहुँ तब तो हम संदी वेलिए करने न दू मैं प्यार शुरू करने न दू मैं प्यार शुरू कह से करू मैं प्यार शुरू कोई जगा न खाली, भैका जल कहीं पिलाली तु ही बता मुझे मैं क्या करू करने न दू मैं प्यार शुरू करने न दू मैं प्यार शुरू घगरी जोने बाली, हाई ठाठल और ये लाली देखे दिन राज ये पहता, करदे मेरी रखवाली तेरे रादो तेरे तु मैं तरू तुरू, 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 कहां से करू मैं प्यार शुरू तुरू, तुरू, करने न दू मैं प्यार शुरू तुरू, करने न दू थे जाए ठोने प्यार शुरू कि वादे पे आना और वादाना निभाना अर वादे पे आना और वादाना निभाना वादे बना के बनाती हो दिवाना मेरा जलाने कोजी मुझको बुलाया यहां है देदे मुझे प्यार तू बता दे छुपाया कहां है हदसे भी जादा बेकरार हूँ तुरू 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 कहां से करू मैं प्यार शुरू करने न दू मैं प्यार शुरू केसी बता तू जगां मैं प्यार वाली हाई कैसे बता तू जगां मैं प्यार वाली तू है धर नाली और मेरे बाले धरकर से धरकर सनम होती नहीं है जुदा कभी मुझको कसम प्यार की दिल तुझ पे दूंगे लुठा अभी लुदार दिल से प्यार कर शुरू तुरू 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 कहां से करू मैं प्यार शुरू तुरू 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 कर दिल से तू प्यार शुरू कगरी चोली बाली हाई का दिल और ये लाली देखे दिन राती ये पहडा परचे मेरे रखवाली तेरे ले ही मैं फिकार करू कहां से करू मैं प्यार शुरू कर दिल से तो प्यार शुरू मन्ना शेटी ने अपने अरिया से हपता उठा कर मेरी हुकुमत पर हाठ डाला है आज तीन बत्ती कल गोल वाड़ी और फिर काली चोकी हर जगा खुसना चाहेगा वो यह मामला दस हजार का नहीं नाम के वजन का मामला है यह बाबा खान मन्ना शेटी वजन वजन का बत्तम चामता है तू यह पैसा मैं अपने आदमी से बिजवा सकता था लेकिन मैने सोचा अभी टाइम आ गया पॉइंट टू पॉइंट पेस टू फेस टॉइज टॉक करने का खान भाई यह अपता इसलिए वापस करने आया हूँ क्या इस शेहर में पैला टाइम हम तूमको सेट बोला इस शेहर में पैला रोटी और साथ फिट जमिन तुम्हारी महरबानी से मिला उसे महरबानी का नतिज़ा दे रहा है मुझे तू शेटी जब मैं दुशे पाल रहा था ना मुझे पता नहीं था कि एक दिन तू ही मुझे काटेगा खानबाई अपने दंदे में लोग पाले नहीं जाते रिवल्वर के माफिक रखे जाते तुमसे मिली रोटी के लिए मैंने भी कितनी बार मौत को फेस टू फेस किया कल तक दंदे में सब मोमेंट मेरा और नाम तुमारा आज नाम भी मेरा मोमेंट भी मेरा मेरे एक ही एरिया पे हाट डाल कर तु समझने लगा कि मेरी बराबदी पर आ गया तो चेटी एक दिन देखना तुम्हें फिर मेरे नाम का पट्टा अपने गले में बानना पड़ेगा अभी मेरी गर्दन के लिए तुम्हारा पट्टा छोटा पड़ेगा खानवाई अगर मैं चाहूं तो तुम्हारा तक्ता ऐसे पलट सकता हूं ऐसे लेकिन पॉलिटिक्स क्राइम में अपोजिशन नहीं तो मोमेंट नहीं कि खानवाई एक बात तुम भी जानते हैं और मैं भी जानता हूं हमारे दंदे में जो बारी पड़ता है वह ही चुकुमत करता है कि पुन्नों इसके एक एक कादमी को चुन-चुन कर मारना शुरू करो कर दो इस खेल की शुरुआत करने के लिए तूने मजबूर किया मुझे शेटी अपने आद्मियों को गिंकर अभी से उनको दफनाने के लिए जगा और जलाने के लिए लकडी का बंदोबस्त कर लो खान बाई मुर्दे का मुंदन कर देने से वो अलका नहीं हो जाता दो चार आदमी को मानने से पन्ना शेटी का मुवमेंट ब्लाक नहीं होता मैं चाहू तो तुम्हारा मुमेंट अभी ब्लॉक कर सकता हूं लेकिन एक दिन खान पर उठने वाला वार तुने खुद पर लिया था आज तेरी जिन्दगी बक्ष कर मैंने वो कर्जा उतार दिया है और फिर तेरा जिन्दा रहना भी बहुत जरूरी है क्योंकि मैंन टू मैं और पावर तू पावर का मतलब भी तुम्हें समझाना है हालो जरा कमिश्रर साब को दीजिए यह वो सो रहे हैं हम रात को देर से आये वो किसी पार्टी में गए थे ओ बहुत थक गए होंगे ना ठीक है मैं बात में बात करता हूं यह आपरेशन मुश्किल जरूर है मगर हम कामयाब होंगे और हमारी कोशिश यही होगी कि हम उन्हें जिन्दा पकड़ सकें पुन्नु जाडिया ने अपने बेयान में इन्हीं लोगों के नाम लिये हैं यह नहायत खतरनाक और शातिर मुझरम है बेरिकेट साथ और ग्यारा से हवलदार सालवी और पांडे की रिपोर्ट के मताविक यह लोग चंबूर के इस हिस्से में छिपे हुए हैं विजेश पूरी नाकाबंदी के बाद इस हेरी की तलाशी शुरू कर दो सारे होटल रेस्टोरेंट धाबे दुकाने क्लब्स जुए खाने सब जगा अच्छी तरह से चान मारो क्या पूजिशन है अब? सर्ज जस जगी की हमें खबर मिली थी वहाँ पे तला लागा हुआ है मिजे सिंग तुम गुप्ते के कांटक्ट में रहो और मुझे साथ तीन और दो की रिपोर्ट देते रहो ओक सर तोड़ दो ये ताला ये सर कर दो जाँ में अज़ को जब वाँ है साथ ओर दीन और दुम वाँ मेर फक्राओ कि अर्ब। गail अरह कर दो अर्ब। जुर्ण इसथाद सूची प्रेग जैक्ट तर झाले हर यज करन्ग में आया है भुर बजशकी यह ऊढ़े। अच्छोड विजे फॉर्ण एमुलेश बुलाओ मिस्टर चौदरी यह छोटी सी बात नहीं है यह सब आपके जोश और नासमजी का नतीजा है मुझे पता है यह सब क्या हुआ है मुझे पता है और मौफ कीजिये मैं अपना काम आपसे बेतर जानता हूँ मिस्टर चौदरी आवाज मत दबाईए मेरी मत दबाईए मेरी आवाज पूरा शहर खून खराबे और देशत में डूबा हुआ है आज एक आदमी को घर लोटने में देर हो जाती है तो उसके घर वाले उसके जिन्दगी के लिए दौई मांगते है यह आपके लिए शान की बात होगी लेकिन मेरे लिए शर्म की बात है क्योंके मुझे अपनी ड्यूटी और अपनी पोजीशन का ख्याल है आप जब अपने घर में रात के नशे का खुमार उतार रहे थे तो मैं अपने सिपाईयों के साथ उनकी गोलियों का सामना कर रहा था मुझे यह नहीं करना चाहिए था मुझे वो नहीं करना चाहिए था मुझे फंक्शन पर जाकर बाहदुर बच्चों की होसला अफजाई नहीं करनी चाहिए थी और आपको ब्यूटी पार्लर में जाकर वहां का उद्गाटन करना चाहिए आपको फिल्मों के प्रीमेर पर जाकर हीरो हीरों की बगलों में गुज़कर तस्वीरें खिजवानी चाहिए मिस्टर चौधरी यह सब मेरे परसनल मामले हैं आपको मालूम नहीं है कि आप कितना नुकसान उठा सकते हैं तो क्या कर लेंगे आप ज्यादा से ज्यादा मेरी ट्रांसफर करवा देंगे ना तो करवा दीजिए ट्रांसफर मुझे किसी चीज की परवा नहीं है सर एक वाल ख होसला रुखिए हमारी सारी पुलिस फोर्स आपके दुख में शामिल है मिस्टर चौधरी नो फोटोग्राप्स प्लीज मिस्टर चौधरी ऑपरेशन में पुलिस के नाकाम होने की क्या वजय हो सकती है क्या चार अपराधियों को पकड़ने के लिए बीस लोगों की पुलिस फोर्स क्या कंपड़ गई थी क्या उनके पास आपस ज्यादा अच्छे अथ्यार थे आप जवाब चाहते हैं तो मुझे बोलने का मौका तो दीजिए इकबाल को जब गोली लगी तो आप उससे कितनी दूरी पर खड़े थे क्या मतलब है तुम्हारा कि अपनी व्हीं करन कि को अन्जाम देता हुआ मरगया तो तुम्हारे केमरे का कि अब्रस तुह इसे पास सुमक्रें सब्रोगों तुम सब लोगों को सब बाते बनानी आती थे कि सांस लीजिए कि इस चौधरी आपको इस कंडिशन में किसी भी तरह का तनाव लेना नहीं चाहिए आपको कम्रीट रेस्ट की जरूरत है ऐसा भी क्या हो गया है मुझे आप डॉक्टर लोग मी बस माना भी कीजिए ना जब डॉक्टर खुद कह रहे हैं अच्छा तो मैं च कि अलोग आ विशाल पापा को देना जी एक मिनिट पापा का फोन है अलो विजय है सार बोलो विजय सर मेरा शक्स ही निकला ठाकर उन लोगों के साथ मिला हुआ है अर यू शूर जी या सर उस दिन के ऑपरेशन में हम नाकाम इसलिए हुए थी सर अचानक मेरे सामने आया औ परापरादी को भागने का मौका दे दिया उसने उसे तुमने कहां रखा है इस वक्ते ही है सर मेरे ओफिस में लियाओ मैं अभी पहुंचता हूं राइट सर ऐसी हालत में आपका जाना क्या बहुत जरूरी है हां रेवती डार जब डॉक्टर अंकल ने आपको मना किया अजिस्तर कैसे पकड़ सकता हूं सारे शेर की नजरें ठीकी हुई हैं अमारे पुलिस डेपार्टमेंट पे अच्छर एवती अच्छर को है वो सामने अजिस सर मुझे घ्रती होगी मुझे माफ कर दो सर पलीस सर मुझे माफ कर दो तुमने हमारे डेपार्टमेंट को वो दाग दिया है जो खान जैसे सेक्रों सेपाईयों का खून भी नहीं दो सकता पलीस सर अच्छ मुझे माफ कर दो सर पलीस की वर्दी की तोहीन की है तुमने उसे खून किया है उसकी मर्यादा का इसे हास्पिटल ले जाओ है कि अधिए कि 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 देजाब शाले शरद जी माल गोड़ा उन्देर रखवा दो ठीक है खान भाई बोलो डॉक्टर देखिए उसकी जान नहीं ले सकता मैं डॉक्टर हूं खुन खुन नहीं कर सकता मैं ऐसी ही ना डॉक्टर विकास चाओधरी ने बोली थी मुझे पलिस को पंचनामे के लिए उसकी लाश के टुकड़े बटोरने पड़े थे विकास को तुमने आ उसको मैंने मरवाया था तुम ठाकुर को मारोगे डॉक्टर नए तो तुमारी लाश का पंचनामा भी मैं करूंगा और पोस्ट मार्टम भी देखिए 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 मेरे पंदर साल के करियर का क्या होगा यह बात खुल गई तो मेरी डॉक्री देखो डॉक्टर तुमने अगर ठाकुर को नहीं मारा तो मेरे एक इशारे पर मेरे आदमी जान ले भी सकते हैं और जान ले भी सकते हैं तुम्हें कुछ नहीं होगा डॉक्टर चिनाल वो होती है जो पकड़ी जाती है उस मार्टम रिपोर्ट में ठाकुर की मौत तुमारे हाथो नहीं चौधरी के मारने से होगी हेलो, हेलो, गॉंपी टाइम्स हा मैं प्रस रिपोर्टर सकते ना बोल रही हूं एक हैडलाइन नीजे कलके इश्यू के लिए एसीपी चौधरी ने जिस सब इंस्पेक्टर को पीटा था उसकी डेथ होगी है होस्पिटल में कि अचप्ध कान पेश्यू सब्सक्र अरेujahivi घंगे ना मेरे इस्पेक्टर की बहुत'm अरे चौधरी खा गया ना मेरे मारत कउ तुमने क्यो ह Анच किया पलख किया तुमने अपने सीने पर कोली क्यों नहीं खाई किया कुमने मेरे सुहाग को जाना पॉल क्यों? वैसे पालूंगी मैं अपने बत्तों को कैसे! कह से लाओं कि मन के लिए ख डा! क्या वै मैं जानने... और सुहाँ कि पर बा ना, मपर लग्या! यूज नूक्ति लगा झाल कहाण significantly लगद है लalg दो के लंग का वसा प्रभा झाल अर सत्मर्श एक कि अब रहा है थे दो आज़ ने बने लोग में नूपं वाति दो करी नी को बाति करी नी को हँट ते घर ढूंत वाति जो ना कह पाए, ठोटों से जो ना कह पाए, खामोशी को वे कहने दो नैनों को बाती करने दो, बोटों से जो ना कह पाए, खामोशी को वे कहने दो नैनों को बाती करने दो, नैनों को धरती अंबर लहरे ताजर बोले प्यारी की बोले तरती अंबर लहरे ताजर बोले प्यारी की बोले सुनके अपने मन की आहती के पने पेम का घुंगट खुलने दो नैनों को बाते करने दो नैनों को बाते करने दो नैनों को बाते करने दो नैनों को हुआ हाओ झाल झाल हाँ हुआ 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 है सासो में है गीत निलन के धरकन ले अंगलाई सासो में है गीत मिलन के धड़कन ले अंगड़ाई नहत रही बाओं की गल्या मन में आशाओं की तल्या खिलने दो ने दूपो बाती करने दो ने दूपो बाती करने दो खोटों से जुना कह पाए खामोशी हो हो कहने दो नेनों को बाती करने दो नेनों को बाती करने दो नेनों को क्या सोच रहें विशार कुछ ने कुछ भी तुनी सोच पा रहा हूं सब कुछ देख रहा हूं पता नहीं आगे और क्या क्या देखना पड़ेगा सब ठीक हो जाएगा विशार अंकल घर आजाएंगे और सब कुछ पहले जैसे हो जाएगा यह बात मैं अपने आपको क्यों नहीं समझा पा रहा हूं मुझे क्यों लगता है कि किसी लड़ाए की शुरुआते ही है पिशार हो ऐसा लगता है किसी अपना पाव रख दिया और मैं डेस्ता जा रहा हूं कि जब ठाकुर के ऊपर हाथ छोड़ा तब और कौन-कौन लोग थे वहां उनके बैयान उन सब के बैयान में भी ठाकुर के पीटे जाने की बात है और पोस्ट मोर्टम की रिपोर्ट में भी मौत की वज़ा उन चोटों को ही बताया गया है कि टॉक्टर गोकले ठाकुर की मेडिकल रिपोर्ट तैयार किया आपने यह सर वह पेपर्स में इस फाइल में फाइल कर दिया है मिस्टर ठाकुर को ऐसी कुई भीमारी थी ही नहीं आइसे चौदर की तबित किसी है उन्हें हॉस्पिटल में कुछ दिन और रखना पड़ेगा गुड़ इनिंग सर शेटी बोल रहा हूं आप बोलो शेटी क्या बात है सर एक गुंडे के हाद एक गुंडा मारता है तो बात सौंज में आती है एक पॉलिस वाला पॉलिस को मार दाले यह बात सौंज में नहीं है सर हम अगर इसमाले में तुम्हें सेर काने क्या जरूरत है वह सार नहीं कुछ भी नहीं चैनल में इस मोंइन पर बहुत चर्टप चल रहा है पॉलिस वाले हम पर नजर पर नजर रखते हैं हम पॉलिस वाले पर अगर हमारे लाइख को peaceful साहे तो बोलना था यस मैं मेंस्स सिर चौदरी मिलना चाहता हूं देखिये आपको थे बोष्ट थना है तुम समझते नहीं हो कि उनकी तबियत ठीक नहीं है इसलिए उन्हें अस्पताल में रखा गया है और डॉक्टरों का कहना है कि उन्हें किसी से न मिलने दिया जाए देखो बेटे ठाकुर की मौत ने उनकी दुमा की संतल उनको काफी सद्मा पहुचाया है ठाकुर की मौत एक सब ठीक हो जाएगा कि कि क्या हुआ विशाल वो ठीक तो है न और कितनी दिन रखेंगे होने हॉस्पिटल में मुझे डड़ी से मिलने ने दियागा मा क्यों तुम देखाय से मिलकर बात तो करो विशाल मिला था देखाय साब से उन्हें टैड़ी की फिकर नहीं अपने डिपार्टमेंट की फिकर है कहरें से सब ठीक हो जाएगा मुझे तो कई कुछ ठीक होता नजर नहीं आ रहा है सब कुछ उलस्ता जा रहा है पसा दी कौन क्या करना चाहता डड़ी के साथ अब बोलिए खान भाई क्या करना है चोधरी का मैं इसकी इसको दोनों तरह से लड़ सकता हूं समझ रहें न मैं क्या कह रहा हूं चोधरी को ठाकुर के कतल के जुर्म में उम्रकेद भी दिलवा सकता हूं और उसे कोट में पागल भी साबित कर सकता हूं बसा बोली करना क्या है इस केस में किसके मुझे क्या बुलवाना है कौन से दबतर से क्या चाहिए मुझे सब बता दो मैं कोट के बाहर का संभलता हूं और तुम कोट के अंदर का चाहदरी का इस हॉस्पिटल में पूरे दर से खाया रोकर डॉक्टर्टर्ट मैंने फाइल देखे इस केस में मुश्किल है तो कई है फिर भी मैं कोशिश करूंगा कुछ भी कीजिए वकीव साहब कोई रास्ता तो जरूर निकलेगा आपका बड़ा हैसान होगा हम पर खान बोल रहा हूँ टीक है ठीक है मैं देख लेता हूं देखिए इस केस में कुछ हो नहीं सकता यह केस बहुत ही कमज़ूर है मैं क्या कोई वकील इस केस में हाथ नहीं डालना चाहेगा ऐसा क्यों क्या रहे हैं आप तो कानुनी तरीकों से वाकिफ हैं यहीं तो पेशा है आपका फिलहार उन्हें छोड़ा लीजिए फिर केस लड़ लेंगे हम इन दिनों की तव्यत कुछ ठीक नहीं है घर पर रहेंगे तो उनकी आपके बनाया आपके आपकी परिशानी समस्ता हूं लेकिन मैं कुछ कर नहीं सकता हूं मुझे माफ कीजिए चल माँ चल यहां कुछ नहीं हो सकता कुछ नहीं हो सकता है कौन आता हूं आपके पास शेक्स्पीर के कोई बुक होगी क्या शेक्स्पीर कोई बुक आप दीचे ना मैं आपको पढ़के लुटा तुम आप गलत जगह पे आगए हैं जाए घर छोड़िये मेरी जबान बहुत साफ है इसलिट माई स्पीच इस बेरी मेरी गुड है क्या लगता आपको मेरी बाचीट से मैं पीटर डिकोस्था हो सकता हूं यूसुफ खुर्रम नाम है मेरा अबल्दार कामट है कि सो रहे से क्या जाओ जाकर किसी को बला कर लो इन्हें सही जगह पर लेकर जाए कि सिग्रेट है आप ये ब्रांदी पीपे ओ कि मैं आकि माची सिल्समाल कर लो कि मैं अखुले जाओ कि मुछला जाओ कि मैं नाम है किसी माची जाओ कि ए झाले इसे खुन ने चड़ा तो आम मार जाएगा डोक्टर साथ यह कोई तरीका बात करने का इन्हें अच्छी तरह से समझाएगा देखिए आप बैठ जाएए यह इंतिजाम कर रहे हैं बैठिए मिस्टर चोधरी मैं आपके इंट्रोड़क्शन करवा दूँ डॉक्टर सोगी डॉक्टर गुपते डॉक्टर सहाई और बिलकुल आपके सामने डॉक्टर खान अब लोगों ने क्या तमाशा बना रखा है यह आद्मी तो पागल बन कर मेरे कमरे में खुसा था ठीकॉस्टा से खुरीख और खुर्रम से डॉक्टर खान बन गया रिलाक्स मिस्टर चोधरी रिलाक्स पानी लीजिए वह ने चाहिए पानी देकिन विस्टर की काफी के लिए when moving in 64 है को कोफी रूप कर दिया और नौंस N1 और कोंखी और कॉफी कब दी गई देखिए मिस रुबीन अभी भी काफी लिए आपके फीछे कि यह और इस डॉक्टर के साथ जगड़ा कर रही थी अपने बैच्चे को खून दिलाने के लिए इस अब क्या हो रहा है कि मुझे पागला बनाने की कोशिश की जा रही है कि मेरा तुमाशा पर आया जा रहा क्या कि मैं आप मेंसे किसी को नहीं बख्षूंगा आप सब लोग इस साधिश में साजयदार हो यह आप लोगों के लिए ठीक नहीं होगा मैं कहां थीक नहीं होगा वाइस इनने इनके कमरे में ले दाओ तो चुटो थोड़ो खूझे चुटो मुझे चुटो मुझे अ मैं कहता हूं मुझे यह इंजक्शन नहीं चाहिए में इसक बगær भी सौ सकता हूं यह क्या हो रहा है सब चौड़ो चौड़ो अने तुम्हे कुमिशनर साहिए चाओधरी साहिए सलाम चाओधरी साहिए तू है मैं तो पहले सी जानता है कि तुमारे साथ कोई पसाना जरूर बनेगा थाकुर को अस्पताल में मैंने मरवाया कि तुने खूण करवाया थाकुर का तुम्हें बड़ा फक्र थान अपने कानून पर अब उसी कानून से बाबा खान तुमारी सही पहचान कराएगा कर दो कि कानून हर मोहरा मेरे इशार पर चलता कोउट में सिर्फ इतना ही थाकुर का खुन्स तुम ने किया बलके तुम तुम्हारे इसी गरम खुन ने तुम्हें दबा कर दिया चोत्री मैं चाहता तो तुम्हारे बड़े बेटी के तरह तुम्हें भी लेकिन मैं तुम्हें मारना नहीं लंगडे खोड़े के तरह बिठा देना चाहता हूं अज़े का खुनी तुए तुने मेरे बेटे को मारा हां मेरे कहने पर मन्ना शितिन आपके नीचे खुचला था उसे मैंने मरवाया था तुम्हारे तरह सच्चाए के पंदे में कर देंदेने का बड़ा शौक था एक जूथी रिपोर्ट तैयार कर दी तियार कर दिया उस्ते अधिक हरामजादे तुने मेरी जिन्दगी एक केरियर सब तबाह कर दिया तुझे तुम्हारी सेहत तुम्हेरी गुच्छा करने की इजाज़त नहीं देती है इंजक्शन दे तो इसे इन्हें आराम की जरूरत है और कल तुम्हें कोट में भी तो जाना है ते आंता क्या है क्यानुन के कुछलों खरीद लेने से तुम्हानुन की सच्चाई को नहीं मार सकता क्यानुन की छट के नीचे सच्चाई का एक कुना हमेशा महफूज रहता है तेरी जीद की खुशे पाट दिन तक नहीं ठीके की खान तुम्हारा है ना खान पिछले 25 सालों से नहायत इमानदारी से मैं अपनी ड्यूटी ने भारा हूँ यूर अनर मैंने अपने फर्ज की खातिर कभी अपनी जान तक की परवारे ही की पीस यो बार अपनी जान को जोखों में डालकर मैंने खत्रों का सामना किया है यह देखिए यह रॉनर देखिए यह गोणियों के निशान उस बात का सुबूत है मिलोड देखना यह नहीं है कि मिस्टर जौदी ने अपने 25 सालों के करियर में अपने डिपार्टमेंट की लिए क्या अच्छा किया है माना कि इन्होंने कुछ सरहनी काम किये हैं अपनी वीटा और सहस की कुछ मिसालें भी पेश की हैं लेकिन ये उस दोर की बाते हैं जब इनकी दिमागी हालत बिलकुल दुरुस्त थी मगर अपसोस पिछले कुछ सालों से जब से इनका बड़ा बेटा एक हाथसे में मारा गया इनका दिमागी संतुलन पूरी तरह से बिगड़ तुका है आप बैठ जाएए प्लीज अदालत की कारवाई में दखल मत दीजी मिलोड एक तरह से मिस्टर चौदरी के हाथों सिर्फ एक इंस्पेक्टर की मौत हो जाने से पुलिस डिपार्टमेंटेंग बड़े कलंग बड़े नुक्सान से बच गया वरना इससे बड़ा भी कोई हा मैं अधालत को कुछ और भी बाते बताना चाहता हूँ मिलोड पहले दी मिस्टर चौदरी से छोटी मोटी हरकते होती आई हैं जिन पर किसी ने ध्यान नहीं दिया लेकिन पिछले दिनों पिना किसी ठोस प्लानिंग के अपने 20 जवानों को लेकर मिस्टर चौदरी एक पॉब्लिक लेस्ट पर खतनाक अपरजियों से भिड़ गया और इस ऑपरेशन की बारे में इन्होंने कमिश्टर मिस्टर देसाइड से भी सला मशुरा करना ठीक नहीं समझा यहीं नहीं मिलोड उस भीर भरे इलाजे में इन्होंने गोली भी चलाई जिससे आम पबलिक में से दो लोगों को गंभी रुप से चोटे आई जिनका इलाज जब यह थाकुर को पीट रहे थे तो इसको शर्मा मोजूद थे मैं उन्हें बतौर गवाब लाने की इजादत चाहूंगा इजाज़त है इस पेक्टर सर्मा जिसपर मिस्टर चौदरी ठाकुर को बेरहीं से पीट रहे थे आप मौजूद थे वहाँ जी हाँ मैं मौजूद था लेकिन ठाकुर वह इतना नहीं पीटा गया जिससे उसकी मौत हो जाए मौजे थाकुर की मौत की कोई और वजलती है आपको लगता क्या है यह मैं नहीं पूछ रहा हूं आपने देखा क्या है वो बताएं समय रहा हूं तो थाकुर को जब इस हद तक नहीं पीटा गया था तो फिर उसे अस्पताल ले जाने के ज़रूरत क्यों पुड़ी यह तो मैं आपको जोड़ी के मेडिकल एग्जामनेशन रिपोर्ट भी पेश कर दिये जिसे दाक्टर थक्कर ने तयार किया है जिसके अंदर बस बहुत हो यह नाटक बंद करो यह सब बंद करो पिलोड यह रेपोर्ट जूटी है यह डॉक्टर ठककर भी जूटा है पिका हुआ है यह सब पिके हुए है मुझे उस हस्पदाल में लगातार पागल बनाने की कोशिशी गई एक ही चेहरे को दो तरह से मेरे सामने पेश किया गया पहले आदी रात को मेरे कमरे में पागल आता है और फिर दूसरे दिन उस ही पागल को डॉक्टर खान बनाकर मुझे इंट्रिडूस कर वाया जाता है एक और अपने बच्चे के लिए पूल मंगती है वो डॉक्टर से जगडा करती है और दूसरे दिन वही और नर्स बनकर मेरे सामने आती है यह सब मुझे पागल बनाने के तरीक है नहीं कि यही है वारत कि लोट यही है वारत कि इस वार वकील बनकर आई है मिलाट मिस्टर चौजरी की यह हरकत अधालत मिले सब्सक्ते बड़ा सबूत है यह लॉयल मिसेस गुपता को नर्स बताते है हो सकता है यह मुझे किसी मंदर का पुजारी कह दें और आपको फिल्म एक्टर्स गिलिक कुवार यह धर्मेंदर अधाल अधाल यह अधाल यह अधाल यह अधाल यह वही है अधाल विलों यह सब नाटक है इस चक्रवियू की रजना बाबा खान नहीं की है और मैं उसकी गुंडा नाकाम्याब होने की बज़ा भी ठाकुर ही था जिसे बाबा खान ने बाद में हस्पताल में मरवा दिया ताके वो इल्जार भी मुझपर आ जाए और यहीं नहीं मीलाओ मेरे बड़े बेटे की मौत की जिम्मेदार भी बाबा खान और शेक्टी है मैं अपने परिवार की माजूदगी में कौर को नहीं बदाना चाहता था अब अब अधालत भी अगर बाबा खान के शरेंतर में शामल होकर मुझे जूटा मानती है तो मिलोड वो इस हद तक पुरिशाद किया जा रहा है मेरे पती को हम उने क्या कुछ नहीं किया अपने पारिक के लिए अपनी चाहत पको खत्रे में जालत कहीं बार और आज इस बड़ी अधालत पेश करा हूँ मिलोड अब मैं एक एहम गवाग को पेश करने जा रहा हूँ जिन्हें गरूरी मीटिंग के वज़े से यहां पुछने में देर हुए वो है कमिशनर मिस्टर देशाएग मिस्टर देशाएग की दिमागी अहलत ठीक नहीं है इस बात का शक्त आपको कम हो पहले वी कई बार मुझे इनका बेहवर को जीब सा लगा लेकिन मैंने द्यान नहीं दिया जैसे की इनके बड़े बेटे विकास की मौत की एक हफते बाद यह मुझे किसी फिल्म की पेमिर म मैंने सुचा खेर इस हाथे को बुलाने के लिए बाहर जाना चाहते हूंगे हो सकता है आपकी बच्ची इंसे बहुत ज्यादा हिली मिली हो इनकी बातों में दिल्चस्पी ले रही हो मेरी बच्ची सिर्फ दो साल की है इसके बाद मैंने इन पर नजर रखना शुरू किया अपने आफिसर्स को आगा भी किया कर दो कर दो कर दो कर दो किया है कर दो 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 क कि कि कमाम सबूत गवा और मिस्टर चौधरी की मेडिकल रिपोर्ट से यह साबित हो गया है कि मिस्टर चौधरी का दिमागी तबज्जू बिगड़ गया है लेहाजा सरकारी खर्चे पर इसी अच्छे डॉक्टर की देखरेग में उनका दिमागी इलाज़ गया है कि कि दो आगे मागी तो कि दूआ को देखरेगा है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो एंफ लुण्तंनों हमारा बीटा बिल्कुल ठीक है अब के तेहें जूट जाएगा हो कितना गर्व था ना आपको अपनी सच्चाई अपनी इमांदारी पर खुब अंजाम दिया आपने अपने फर्स को कितने मेडल कितने तमगे चुटा लिये आपके आप अपने बहातुरी के नाम लाते रहें और मैं सजाती रही घर को अपने घर को उस घर को जो आज मिरी काटने को दोड़ता है आपके फर्स ने मेरा सब कुछ तो छीनिया कितना सुक मिल रहा है मुझे आज आपकी यहाले दे कर विशाल को कोट में वह सब नहीं करना चाहिए था रेवती आपको अपनी विशाल का घुस्ता करना जाइज नहीं लगा भरी अदालत में आपका मजाख बनाया गया आपका बेच्टा चुँआ आज आपके बराबर का हो चुका है वो यह सब कुछ तमाशी की तरह देखता रहता अगर वो वहां देसाई को मार भी राता ताप मैं उसे ठीकी मांती ही मैं उसे ठीकी मार्ती और किसने इंत्यान देने होंगे मुझे आपकी पत्ती होने का और किसना भुक्तान करना होगा मुझे आप सारी जिंदगी जिस कानूर की दुआई देते रहे वही कानूर आज तहर बनकर मेरी दुट पड़ा ट्रह आपका पाहिच बनागा निस धिल दुट में मिठा दिया गया मोरे बीट को मैरे बीटे को मैरे बीटे को ढाहिए कि अ साले, बुलिस बाले पे हाथ उठाता है करुछ लाता है कर दो लुप घर जोग दो कि दो कि अगए अग। कि अगए भाइव जो ओमाली टुब ऑग टुट。 कि यंगे टुपषक, जग अगानी आपजाता राँ? लुपल एंगे आफ खानी लुपल सो दुब अगे छुब टुपला है... कि कुंदा कर दिस्त तेर को आती है हाँ साले तेरा कभी मुच्चे से से वास्ता नहीं पड़ा ना यह शुर्वात है साले शुर्वात जब तक तेरे करम खुम को ठंडा नहीं करूगा कॉट की तारीक नहीं पड़ेगी के विभश दावर है करते मिशर्वात नहीं कर दो कर दो हो अधार पाज़ू मिसेस चाधरी देसाए यह मत समझना कि मैं कोई अगाह करने आई हूँ तेरे पास मैं तो दूझे आगाह करने आई हूँ थे व्रण जाए तेरी बर्बादी का वक्त अब आ गया है और अगर विशाल मेरा बेटा है अगर वो मेरा बेटा है तो तेरी जेल की सलाहें उसके छू भर लेने से तार-तार हो जाएंगी और उसके बाहर निकलते ही तुझ जैसे कई पापियों के जिन्दगी के फैसले होंगे देखे मिस्स चौधरी आप हमारी जिन्दगी तो तुनियासों के सहलाब में डुबो दी अब अपनी दुनिया की तरफ इस बढ़ते हुए तुफान को रोक सकता है तो रोक ले हाँ देसा है हाँ मैं रमा कांच चौधरी की पत्नी और विशाल की मां आज इस जंग का एलान करती हूं करता है झाल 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 कान बाई मुझे बचला कान बाई मेरी लाइब का मोमेंट कभी भी बंदो सकता है क्या पूस चादरी ने मेरे को बंब बंदिया को अबिfficient करने में धू应 औरी तो अभी आद रहा टां डॉचला करते हो mobilize है विद्या गलत विद्या ऑज़ी दो देत कि सबग zucchini को उचला है कोड़ी आप खार मोम असकान क के अद आपा है झाल खव सच ठाकर को उन्होंने मेरी ही हाथों मरवाया था चोदरी साफ निर्दोश है अंग्रेट्स लाहत लाहत फच्छी यंग्रेट्स कर दो कर दो दो आजा है झाल